आज मैं आपके साथ चावल से एक ऐसे recipe शेयर करूंगी जो बनाने में बहुत ही इजी है और ये बहुत जल्दी बन जाती है, बिल्कुल झटपट बन जाती है। अगर आपको झटपट कुछ बनाना हो तो आप इस recipe को बना सकते हो और खाने में तो ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो चलिए देखते हैं हमने recipe कैसे बनाई है।
Hi there, this is Anamika. Welcome back to my BloominLife channel. आज मैं आपके साथ एक ऐसे recipe शेयर कर रही हूँ जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है और बनाने में तो बहुत ही इजी है। So let's get started.
सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम एक कप पानी डालेंगे। तो हमने हाफ कप पानी दो बार डाल दिया है, तो एक कप पानी हो गया है। अब हम इसमें वन spoon घी डालेंगे और वन spoon हम नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हो। तो अब हम इन दोनों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब देखो पानी भी काफ़ी अच्छा खासा गर्म हो गया है। अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा भी हमको वन कप डालना है। जितने कप हम पानी डालेंगे उतने ही कप हमको चावल का आटा डालना है। तो देखो ये वन कप हमने चावल का आटा डाल रहे हैं और जैसे जैसे हम इसको डालते हैं तो आपको इसको हिलाते भी रहना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े। हम अब गैस ऑफ कर देंगे और ऑफ गैस में ही हमको इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो देखो ये मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हम यदि गैस ऑफ नहीं करेंगे तो पूरा पानी सूख जाएगा, इसलिए हमको गैस ऑफ करना है, उसके बाद ही हमको इसको मिक्स करना है। तो देखो ये हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। हम अब इसको कवर करेंगे और कुछ सेकंड के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर हम थोड़ी देर बाद चेक करते हैं। अब ये हल्का सा ठंडा हो गया है, इसको हमको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब हम इसको एक बॉल में निकाल देते हैं। तो देखो ये मैं इसको एक बॉल में निकाल रही हूँ। तो ये हमने सभी निकाल दिया है। अब हमको इसका डो लगाना है। चावल के आटे का डो इजली से लग जाता है, बस आपको मेजरमेंट का ध्यान रखना है। जितना कप पानी उतना ही कप आपको चावल का आटा ऐड करना है। तो देखो डो देखो इजली से लग गया है, हमने इसको थोड़ा बहुत मसल लिया है। डो लगकर रेडी हो गया है। अब हम इसकी बॉल्स बनाते हैं। बॉल्स बनाने के लिए हमने हाथों में थोड़ा बहुत घी लगा दिया है ताकि ये चिपके ना। अब हम इसके बॉल्स बनाते हैं। तो आप या तो spoon की हेल्प से बॉल्स बना सकते हो, इससे क्या होगा आपकी सभी बॉल्स एक ही साइज की बनेगी, या फिर आप हाथों से भी बना सकते हो जैसे आपको बनाना है। तो ये देखो ये मैंने spoon की हेल्प से बॉल्स बना दी है। देखो इसको राउंड करना है और बॉल्स बनकर देखो रेडी हो गई है। बहुत जल्दी इसके बॉल्स बन जाती हैं, तो कितनी सुंदर लग रही है। तो हम इसको रख देंगे। इसी तरह हम सभी बॉल्स बनाकर रेडी करेंगे। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत जल्दी बन जाती है, झटपट बन जाती है। इसी तरह हम सभी बॉल्स बनाकर रेडी कर देंगे। तो देखो ये हमने सभी बॉल्स बनाकर रेडी कर दिए हैं। अब हमको इसको स्टीम करना है। चाहे तो आप इसको idli कुकर में भी स्टीम कर सकते हो, अगर आपके पास idli कुकर नहीं है तो आप कढ़ाई में भी कर सकते हो। तो हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने पानी रख दिया था, पानी गर्म हो गया है। फिर हमने उसके ऊपर स्टैंड रखा है, स्टैंड के ऊपर हमने छन्ने रख दिया है। छन्ने को मैंने तेल से हल्का सा ग्रीस कर लिया था ताकि rice balls चिपके ना। वैसे तो नहीं चिपकती है, फिर भी मैंने थोड़ा बहुत ग्रीस कर लिया था। अब हम एक एक करके rice balls सभी इसमें डालेंगे। जितना आता है आप उतना डाल सकते हो।
देखो, ये एक एक करके हम डाल रहे हैं। इस तरह हमने सभी बॉल्स डाल दिया है। अब हम इसको कवर करेंगे टेन मिनट्स के लिए। फिर हम टेन मिनट्स के बाद चेक करते हैं। देखो, टेन मिनट्स हो गए हैं। हम अब सभी बॉल्स को स्पून की हेल्प से पलटेंगे ताकि जो ये बॉल्स हैं ये चारों साइड से अच्छे से पक जाए। तो ये हमने सभी को पलट दिया है। अब हम इनको कवर करेंगे फिर से टेन मिनट्स के लिए। फिर टेन मिनट्स के बाद फिर हम चेक करते हैं। देखो, टेन मिनट्स हो गए हैं। अब हम ढक्कन खोलकर देखते हैं। वाह, देखो कितने सुंदर लग रहे हैं। ये अच्छे से हो गए हैं। अब हम इनको ठंडा होने देंगे, तब तक हम chutney बनाते हैं। तो chutney बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने तेल डाल दिया है टू spoon. जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें वन spoon जीरा ऐड करेंगे, वन spoon चने, ये Roasted chana हैं, इसको हम डालेंगे। वन spoon उड़द की दाल, ये कच्ची उड़द की दाल है जिसकी हम पकौड़ी बनाते हैं ना, वही उड़द की दाल है। हम अब इन सब चीज़ों को कुछ सेकंडों के लिए भूनेंगे जब तक ये थोड़ा बहुत पक ना जाए। तो देखो, ये हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे। चाहे तो आप इसमें जो सूखी मिर्च होती है ना लाल वाली, आप उसका भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये chutney बच्चे भी खाएंगे तो मैं हर लाल मिर्च का यूज़ नहीं कर रही हूँ, एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। ये दो स्मॉल साइज़ के प्याज थे, इसको हमने लंबी लंबी स्लाइस में कट कर दिया है। अब प्याज को हमको ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है, बस हल्का सा ही टोस्ट करना है। फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। ये दो लार्ज साइज़ के टमाटर थे, इसको भी हमने कट कर दिया है। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें नमक ऐड करेंगे वन spoon. नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हो। तो नमक डाल दिया है हमने, इससे टमाटर जल्दी गल जाएंगे। फिर हमने थोड़ा सा पानी डाला है और इसको कवर कर देंगे टेन मिनट्स के लिए। फिर टेन मिनट्स के बाद हम चेक करते हैं। देखो टेन मिनट्स हो गए हैं, टमाटर भी देखो अच्छे से गल गए हैं। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडा होगा फिर हम इसको मिक्सर जार में डालेंगे और इसको हम पीस लेंगे। ये ठंडा हो गया है, हमने इसको मिक्सर जार में डाल दिया है। अब हम इसको पीसेंगे। तब तक नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। देखो बॉल्स भी देखो ठंडी हो गई है। अब हम इसको fry करेंगे। चाहे तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हो। देखो मैं आपको दिखा रही हूँ कितने सोफ्ट बने हुए हैं। देखो देख सकते हो ना आप कितने सोफ्ट बने हुए हैं। हम अब इनको fry करेंगे। fry करने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने टू spoon तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म होगा फिर हम इसमें वन spoon राई डालेंगे। अब हम इसमें वन spoon उड़द की दाल डालेंगे, वन spoon Roasted chana. फिर हम इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से भूनेंगे। जैसे ही ये अच्छे से भुन जाएगी फिर हम इसमें जो वाइट तिल होते हैं ना उसको डालेंगे वन spoon. तिल को हमको लास्ट में डालना है क्योंकि तिल बहुत जल्दी भुन जाते हैं। देखो ये हमने तिल डाल दिया है, ये भी अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें जो हमने राइस की बॉल्स बनाई थी वो हम सब डाल देंगे। देखो ये हमने डाल दिया है। अब हम इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे।
देखो ये हम बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अब हम इसमें वन spoon Chili flacks डालेंगे। तो ये हमने वन spoon Chili flacks डाल दिया है। Chili flacks डालने के बाद भी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखो ये हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें धनिया पत्ता डालेंगे। तो ये हमने धनिया पत्ता भी डाल दिया है। फिर इसको भी हमको मिक्स करना है। देखो कितना सुंदर कलर लग रहा है। खाने में तो ये होता ही है सुंदर, दिखने में भी देखो कितना सुंदर लग रहा है, बड़ा टेम्पटिंग लग रहा है। देखो वाह, ये हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको एक बॉल में निकाल देंगे। तो ये हम निकाल रहे हैं बॉल में। तो ये सारे हमने बॉल में निकाल दिया है। अब जो ये तेल बचा हुआ है उसमें हम टमाटर और प्याज की ग्रेवी जो हमने पीसी थी उसको हम डाल देंगे। तो देखो ये हमने डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और देखो chutney बनकर रेडी हो गई है। इसको हमको ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। चाहे तो आप इसके लिए तड़का अलग से भी लगा सकते थे, लेकिन ये तेल बचा हुआ था तो मैंने इसमें ही डाल दिया है। तो देखो chutney बनकर भी रेडी हो गई है और जो हमारे राइस के बॉल्स थे वो भी बनकर रेडी हो गए हैं। आपने देखा चावल के बॉल्स बनाना कितना इजी है और ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। जब भी आपको झटपट कुछ बनाना हो तो आप इस recipe को ट्राई कर सकते हो। अगर आपको recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, subscribe करना मत भूलना, bell icon को प्रेस करना, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। And see you guys in the next video.